बच्चों, तुम लोगों ने kavita और geet पढ़े हैं। kavita और geet अपनी लयात्मकता के कारण, संगीत के कारण मानव हृदय को छूते हैं। इनमें कथन को वो रूप दिया जाता है जो संगीत के कारण, लयबद्धता के कारण मानव पर अत्यधिक प्रभाव डालते हैं। वास्तव में kavita और geet काव्य के ही रूप है। काव्य किसी कथन को ऐसा रूप प्रदान करता है, या यूँ कह लीजिए काव्य में किसी कथन को आकर्षक, मोहक और सुंदर बनाकर प्रस्तुत किया जाता है ताकि मानव हृदय पर वो विशेष प्रभाव डाल सके। जब हम काव्य की बात करते हैं तो काव्य अपने मोटे-मोटे तीन रूपों में हमारे समक्ष उपस्थित होता है: पद्य काव्य, गद्य काव्य और champoo kavy. जब पद्य काव्य की बात करते हैं तो हम पद्य काव्य में छंद के नियमों का पालन करते हैं, उसमें संगीत तत्व लाने का प्रयास करते हैं और लय गति के साथ उसे प्रस्तुत किया जाता है। गद्य के अंतर्गत कथन को सामान्य रूप दिया जाता है। कुछ समालोचक तो यहां तक कहते हैं कि वास्तव में पद्य है कथन का नर्तन और गद्य है कथन की सामान्य गति। नर्तन जो नृत्य है वो ज्यादा रोचक होता है, आकर्षक होता है, उसी प्रकार पद्य अधिक रोचक होता है। काव्य का तीसरा रूप है चंपू, और चंपू के बारे में लोगों का कथन है कि गद्य पद्य मयं काव्यम चंपूरित्य विधीयते, जो काव्य गद्य पद्य दोनों से युक्त हो। और इस कोटि में प्राय नाटक आते हैं जिनमें कथोपकथन या जिनमें संवाद गद्य में भी होते हैं और कहीं-कहीं भावातिरेक को जगाने के लिए, भाव को अधिक प्रभावी बनाने के लिए कथन को अथवा संवाद को पद्य में प्रस्तुत कर दिया जाता है। इसलिए नाटक में गद्य पद्य दोनों का प्रयोग होता है, इसलिए नाटक को champoo kavy की कोटि में रखा जाता है। अब देखिए, पद्य काव्य को पुनः दो रूपों में प्रस्तुत किया गया है, प्रबंध काव्य और मुक्तक काव्य। प्रबंध से अभिप्राय है जिसमें कथा सूत्र को केंद्र मानकर छंदों को बांधा जाता है। जिस काव्य के छंद कथा को क्रम से लेकर, कथा सूत्र को लेकर बंधे होते हैं, जिनके छंदों का क्रम बदला नहीं जा सकता है, वे प्रबंध काव्य प्रबंध काव्य में छंदे, छंदों के क्रम को बदल देने से कथा विकृत हो जाएगी, कथानक दूषित हो जाएगा। तो प्रबंध काव्य में कथा सूत्र को केंद्र मानकर या कथा सूत्र को लेकर छंदों को पिरोते हैं, जबकि मुक्तक काव्य में स्वतंत्र भाव को व्यक्त करते हैं छंद। प्रत्येक छंद अपने में पूर्ण अर्थ को व्यक्त करने वाला होता है। कहीं कहीं तो आलोचकों ने कहा कि महाकाव्य यह प्रबंध काव्य विस्तृत वनस्थली है, किंतु मुक्तक काव्य एक सजा हुआ गुलदस्ता है। मुक्तक काव्य अपेक्षाकृत अधिक सुंदर है और एक देशीय है, अपने एक छंद में संपूर्ण अर्थ को व्यक्त करता है। अब जब आप प्रबंध काव्य की बात में आवे तो प्रबंध काव्य के भी दो भेद हैं, महाकाव्य और खंड काव्य। महाकाव्य अपेक्षाकृत व्यापक धारणा को लेकर लिखा जाता है। कहा जाता है व्यक्ति के जीवन के एक व्यापक क्षेत्र को हम लेते हैं। रामचरितमानस को ले लीजिए, कृष्णायन को ले लीजिए, मैथिली शरणगुप्त के साकेत को ले लीजिए। ये ऐसे काव्य हैं जिनमें जीवन के विविध पक्षों, जीवन के विविध अंगों और प्रकृति के नाना व्यापारों का चित्रण होता है। कहीं संध्या का वर्णन है, कहीं सूर्योदय का वर्णन है, कहीं सरिता का वर्णन है, कहीं पर्वत का वर्णन है, कहीं आशीर्वाद का वर्णन है, तो कहीं प्रणाम का वर्णन है। ऐसी स्थितियों में एक ओर तो जीवन के विविध पक्षों को लेते हैं और दूसरे उन विविध पक्षों में किसी उदात्त चरित्र को ढालने का प्रयास किया जाता है। इसलिए जब महाकाव्य की चर्चा होती है तो महाकाव्य में जीवन के विविध पक्षों, विविध घटनाओं, विविध दृश्यों का चित्रण होता है। किंतु जब खंड काव्य की बात करते हैं तो ये खंड प्रबंध है। प्रबंध का कलेवर तो इसे दिया जाता है, प्रबंध की मान्यताएँ तो स्वीकार करता है, कथा वस्तु के संगठन को यह आत्मसात करता है, कथा को आधार बनाकर ही खंड काव्य की रचना होती है। किंतु महाकाव्य की भांति इसमें न जीवन के व्यापक और विस्तृत रूप का चित्रण होता है और न ही जीवन की विविधताओं का।
जीवन के अलग अलग पक्षों का निरूपण होता है। खंड काव्य में जीवन के एक अंग, जीवन के एक अंश अथवा जीवन की एक घटना का निरूपण होता है। यह सत्य है कि प्रबंध काव्य है, इसलिए इसकी कथा या इसका कथानक सर्ग में होगा या खंड में होगा या अध्याय में होगा, कोई न कोई उसकी सर्गबद्धता होगी, कांडबद्धता होगी, अध्यायबद्धता होगी, किंतु इसमें विषय वस्तु की विविधता नहीं होगी। जब खंड काव्य की बात करते हैं हम तो हम ये जानते हैं कि खंड काव्य, खंड प्रबंध वो पद्य रचना है जिसमें कथा संगठन आवश्यक है और जिसमें जीवन के एक अंश, घटना अथवा दृश्य का मार्मिक उद्घाटन होता है। अभिप्राय यहां तीन बिंदुओं की ओर संकेत किया गया है। एक तो खंड काव्य में कथावस्तु या कथानक होना आवश्यक है। बिना कथानक के या कथा संगठन के खंड काव्य की रचना नहीं होगी। वह किसी जीवन की घटना का क्रमबद्ध, कथाबद्ध, कथानकबद्ध चित्रण होगा। दूसरे, ये पद्यबद्ध रचना है, महाकाव्य की बात पद्य में लिखी जाएगी। और तीसरी स्थिति यह है कि महाकाव्य काव्य में संपूर्ण जीवन का चित्रण है, जीवन के विविध रूपों का चित्रण है। खंड काव्य में जीवन का कोई एक अंग, कोई एक भाव, कोई एक घटना, कोई एक स्थिति या किसी एक दृश्य का निरूपण किया जाता है। अब ऐसी स्थिति में एक प्रश्न सहज रूप से हमारे आपके सामने उपस्थित हो जाता है कि जो स्थितियां महाकाव्य की हैं, लगभग वही स्थितियां खंड काव्य की हैं। तो महाकाव्य और खंड काव्य में अंतर क्या है? हम आप इस अंतर की ओर भी एक दृष्टि डालें। देखें, महाकाव्य में कथा विस्तृत और पूर्ण जीवन गाथा होती है। जब हम महाकाव्य की चर्चा करते हैं तो रामचरितमानस को ही ले, अगर उसके नायक राम है तो राम के अवतार की, उनके बाल्यावस्था की, उनके विवाह की, उनके वनगमन की, उनके राज्याभिषेक की एक लंबी अवधि तक की सांगो पांग चर्चा की गई। जबकि खंड काव्य में ऐसा संभव नहीं। जय हनुमान खंड काव्य पर हम लेते हैं तो हनुमान की वीरता का चित्रण है।
jay subhash को अगर लें तो jay subhash में सुभाष के देश की स्वतंत्रता के प्रति एक आंदोलन और उनके, उनकी एक योजना का चित्रण है। तो महाकाव्य में विस्तृत जीवन कथा होती है, जबकि खंड काव्य में जीवन के एक अंश का निरूपण किया जाता है। दूसरी स्थिति यह है कि महाकाव्य में सभी रसों का वर्णन आवश्यक है। महाकाव्यकार ये बार बार स्वीकार करते हैं, एक एवं भवेदंगी श्रृंगारो वीर एवं। अंगी रस के रूप में तो श्रृंगार और वीर का निरूपण होगा, अर्थात जो अंगी रस है वो या तो श्रृंगार रस होगा या वीर रस होगा। कहीं कहीं चर्चा है श्रृंगार वीर शांता नाम एको अंगी रसेष्यते, प्रधान रस के रूप में श्रृंगार रस होगा, वीर रस होगा अथवा शांत रस होगा, किंतु अंग रूप में अंगानि च सर्वे रसा, अंग रूप में सारे रसों की चर्चा होगी। किंतु खंड काव्य में सीमा छोटी होने के कारण केवल एक रस की चर्चा होती है, वही प्रधान रस है, वही सर्वस्व है, उसी का मार्मिक रूप से निरूपण किया जाता है। हल्दी घाटी आप लोगों ने पढ़ा है, हल्दी घाटी में जब चित्रण किया जाता है तो चेतक को लेकर महाराणा प्रताप जब घूमते हैं, है यहीं रहा अब यहां नहीं, वो वहां ही रहा अब वहां नहीं, थी जगह न कोई जहां नहीं, कि, किस अरिमस्तक पर कहा नहीं, एक ही भाव का विकास करते चले जाते हैं, नाना भावों की संयोजना नहीं होती। और तीसरी स्थिति है विविधता का निरूपण इष्ट है। जब महाकाव्य चर्चा करेंगे तो एक मुख्य कथा के साथ, आधिकारिक कथा के साथ एक प्रासंगिक कथा भी होती है, जिसको जोड़कर जीवन के अनेक पक्षों, जीवन के अनेक रूपों के साथ प्रकृति की भी अनेक स्थितियों का निरूपण करते हैं। कहीं संध्या का वर्णन है तो कहीं प्रातः का वर्णन है, कहीं कलकल निनाद करती हुई सरिता का वर्णन है तो कहीं वृक्षों पर चहकते हुए पक्षियों की चर्चा की गई। किंतु खंड काव्य की जब बात करते हैं तो खंड काव्य में कलेवर इतना विस्तृत नहीं होता है कि उसमें सारे रसों के साथ या सारी परिस्थितियों का चित्रण किया जाए। वहां तो केवल एक सीमित क्षेत्र है, उस सीमित क्षेत्र में एक परिस्थिति और उसी का चित्रण किया जाता है। एक बात यहां उल्लेख कर देना है, खण्ड काव्य में जिस किसी घटना या जिस किसी परिस्थिति या जिस किसी दृश्य का निरूपण होगा, उसकी मार्मिकता के साथ प्रस्तुति आवश्यक है। यह आवश्यक है कि उस भाव का ऐसा निरूपण किया जाए, उस भाव का इस अतिरेक के साथ चित्रण किया जाए कि एक बार पाठक, श्रोता अथवा कहीं अगर उसको नाटकीय रूप दिया जाएगा तो दर्शक उस भाव के साथ अपने को ऐसा जोड़ दे कि उसके साथ आत्मसात हो जाए। इस प्रकार हम लोगों ने देखा कि खण्ड काव्य के अंतर्गत जीवन के एक अंश, एक अंग अथवा एक दृश्य का मार्मिक चित्रण होता है और उस मर्म को उद्घाटित करना आवश्यक है। खण्ड काव्य में जीवन और प्रकृति की विविधता का चित्रण संभव नहीं है। तुम लोगों ने देखा है, महाकाव्य में जीवन के विविध रूपों का चित्रण है और प्रकृति के भी विविध रूपों का चित्रण है, किंतु खण्ड काव्य की सीमा अपेक्षाकृत लघु है, छोटी है, इसलिए खण्ड काव्य में न तो जीवन के विविध रूप चित्रित हो सकते हैं और न ही प्रकृति के विविध रूप चित्रित हो सकते हैं। इस प्रकार तुम लोगों ने महाकाव्य और खण्ड काव्य के अंतर को भी अच्छी तरह समझ लिया है। अब अगली बार जब हम आप मिलेंगे तो खण्ड काव्य के विविध अंगों का निरूपण निदर्शन करें।